तो यार जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया था, आज मैंने रिव्यू करने वाले हैं pipo popcorn का, जिसमें से मेरे पास एक है चीज़ बर्स्ट और एक है टैंगी टमाटो सालसा। अब देखो उधर फ्लेवर तो बहुत सारे थे जहाँ से मैं लाई ना डी मार्ट से, तो यार बट है ना मेरे को यही अच्छे लगे थे। मतलब एक तो चीज़ वाला मुझे ट्राई करना था और एक है ना मुझे टैंगी टमेटो वाला जो होता है ना, उधर एक पेरी पेरी भी था, तो पेरी पेरी तो यार अब मेरे को ना काफ़ी नॉर्मल सा लगता है, तो पेरी पेरी तो मैं लेती नहीं हूँ कभी भी, क्योंकि ट्राई करता मतलब पेरी पेरी मसाला मेरे पास खुद के पास पड़ा है तो मैं क्यों ही लाऊँगी <laughs> है ना, जो नहीं है मैं वही लेती हूँ। तो अब वैसे तो है ना मैं लेती भी नहीं हूँ ये, मतलब मैं पहली बार ये फ्लेवर वाला पॉपकॉर्न ट्राई कर रही हूँ। अदरवाइज़ तो हमारे तो एक्टू वाले जो पॉपकॉर्न आते हैं ना पंद्रह रुपये वाले, बस वही आते हैं घर में। <laughs> तो ये मैं पहली बार ट्राई कर रही हूँ, तो देखते हैं यार कैसा बनता है। मतलब ट्राई करना तो बनता ही है यार थोड़ी नई चीज़ों को, है ना। तो अब मैंने पैक खोला, अब देखो एक पैक के अंदर है ना दो और पैक थे <laughs> मतलब है ना एक एक मतलब बटर वाले पॉपकॉर्न, यानी कि पॉपकॉर्न में बटर वटर डाल के नहीं तो रहता कि भाई तुम लोगों को जहमत नहीं उठानी पड़े बटर डालने की, है ना। तो उसके पैसे वो वैसे आधे से ज़्यादा वही वही ले लेते हैं। <laughs> तो हाँ प्राइस तो बताना भूल ही गई मैं, इसका प्राइस थर्टी थ्री रुपीज़ जो आ, बस है ना थर्टी थ्री था। और एक था उसके अंदर टेस्ट मेकर, तो टेस्ट मेकर तो बहुत ज़रूरी होता है, उसके बिना तो कुछ है ही नहीं इस पॉपकॉर्न का <laughs> है ना। तो अब देखो दोनों पॉपकॉर्न को मैंने अलग अलग ही बनाया था। अब देखो जैसे अगर आपके पॉपकॉर्न अगर पॉप नहीं हो पा रहे हो या आप बारिश में जैसे नहीं होता है कभी कभी, तो एक ट्रिक है जो मेरी है भाई, भाई बस मेरी है <laughs> है ना, मैंने नहीं चुराई किसी से। तो वो ट्रिक है ना ये है कि आपको कुकर को है ना अच्छे से गर्म करना होता है। अब देखो वैसे अगर नॉर्मल बाहर से जो सूखी सूखी मक्की होती है ना वो लाओगे ना, तो क्या करना आप उसमें बटर वटर डाल के कुकर में फिर उसको अच्छे से गर्म कर लेना, जब तक धुआँ नहीं निकले ना तब तक गर्म कर लेना, और फिर अपने सूखे वाले पॉपकॉर्न डालना। खैर अभी तो हम बटर वाले पॉपकॉर्न की बात कर रहे हैं, तो इसमें आप यही करना कि कुकर को अच्छे से गर्म कर लेना, फिर अब बटर वाले पॉपकॉर्न डालोगे ना तो वो अच्छे से जल्दी से पॉप होने लग जाएंगे और अच्छे खासे पॉप होते हैं, बिल्कुल परफेक्ट पॉप होते हैं। नहीं तो क्या होता है ना, अगर आप लो फ्लेम पे कहते हैं ना यार, उसके पीछे जो लिखा हुआ होता है कि मीडियम फ्लेम पे, मीडियम फ्लेम पे पकाओ, कुछ नहीं है, हाई फ्लेम पे पकाओ, कोई जलने का डर नहीं है, दो मिनट में तो पॉप हो जाते हैं यार, जलेंगे क्या, खाक जलेंगे <laughs> है ना। तो बस दोनों को मैंने ऐसे ही पॉप किया था, मतलब इसी ट्रिक से। मैं तो अब यही करती हूँ, मतलब हर बार, भले ही सर्दी हो गर्मी हो चाहे बरसात हो, मैं तो यही ट्रिक अपनाती हूँ और ये मस्त बन के रेडी हो जाते हैं। अब देखो दोनों के अंदर वो सबसे आगे वाला है ना उसमें चीज़ बर्स्ट वाला है और सबसे पीछे वाला टैंगी टमेटो सालसा। अब देखो मुझे तो समझ में नहीं आया, मतलब पहले तो मैं इसको मिला लिया, तो सबसे ऊपर ऊपर है ना क्या हुआ था, सारा मसाला जो था ना वो नीचे नीचे बैठ गया था। ये मेरी गलती हो गई थी कि ठंडे ठंडे में मैंने मिला दिया था। ये काम आपको ना बनते ही निकालते ही आपको यही काम करना है कि मसाला मिला देना है ताकि उस पर अच्छे से चिपक जाए, कोट हो जाए। तो ऊपर ऊपर वाला मेरे को समझ नहीं आया, फिर मैंने आ, फिर भी मैंने दूसरा उठाया तो मेरे को ये सही लगा, देख सकते हो मेरी उंगली आई उस पर <laughs> मेरे को ये भी ठीक लगा। फिर मैंने ये खाया तो ये मुझे बेस्ट लगा, एकदम बेस्ट। <laughs> सच्ची बता रही हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा लगा टैंगी टमाटो सालसा। तो लेना हो तो यही लेना आप। <laughs>